Hello and welcome to fun learning. हम थ्रोइंग इवेंट के बारे में पढ़ रहे हैं। आज की वीडियो में हम hammer throw के बारे में पढ़ेंगे, इसकी मेजरमेंट रूल्स, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में अच्छे से करेंगे। अगर आपको कोई डाउट होता है, आपकी कोई क्वेरीज होती है तो आप मुझसे सोशल मीडिया पर इन आईडीज़ के द्वारा जुड़ सकते हैं। इन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखिए, जैसा कि हमने पिछली वीडियोज़ में डिस्कस और शॉर्टपुट के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने सेक्टर बनाना अच्छे से सीखा था कि उसकी मेजरमेंट देखी थी। hammer throw के अंदर भी मेजरमेंट सेम ही रहती है जैसे हमने पिछली वीडियोस में की, लेकिन इसका जो सर्कल रहता है, देखिए ये रहता है जो हमने शॉर्ट पुट के अंदर सर्कल पढ़ा था उतना ही इसका डायमीटर रहता है 2.135 मीटर। बाकी चीज़ें तो सेम ही थी, डिस्कस शॉर्ट पुट हैमर में सब में ये सेम ही रहेंगी। इसका देखिए एंगल 34.92 डिग्री सबका इतना ही रहता है, और इसमें सेक्टर की लाइन 19.77 मीटर की, 18.84 मीटर की इमेजिनरी लाइंस और इंडिकेटर लाइन 75 सेंटीमीटर या मीटर में बोलें तो 0.75 मीटर्स, और लाइनों की विड्थ 5 सेंटीमीटर रहती है जो मार्किंग लाइन रहती है। बाकी चीज़ें इसमें सारी सेम ही रहती है, लेकिन हैमर का जो केज रहता है उसकी मेजरमेंट यहाँ पे थोड़ी सी अलग रहती है इसमें, क्योंकि हैमर का जो वेट रहता है वो कितना होता है 7.26 केजी। तो इसमें देखिए जो नेट लगा रहेगा या इसका जो केज लगा रहेगा वो कुछ इस तरह का बना होना चाहिए, इस तरह से डिज़ाइन होना चाहिए कि 7.26 केजी के हैमर को वो रोक सके, जो कि 32 मीटर पर सेकंड की स्पीड से घूमते हुए आ रहा हो। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हैमर खिलाड़ी के हाथ से छूट सकता है फेंकते हुए, या टूट के गिर सकता है, किसी को चोट लग सकती है, तो इस वजह से ये यहाँ पर केज लगाया जाता है ताकि यहाँ पर सेफ्टी रहे सभी के लिए। और ये केज इस तरह से एक तरफ से ये खुला रहता है, यू शेप का ये बनाया जाता है। डिस्कस के अंदर भी हमने देखा यू शेप का केज बनाया जाता है। इसका ये खुला वाला भाग है, इसका माउथ है, यहाँ पर इसका डिस्टेंस यानी इसकी विड्थ कितनी है, 6 मीटर होती है, और यहाँ सेंटर पॉइंट से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस 7 मीटर का रहेगा। यहाँ देखिए इसकी हाइट आगे से 10 मीटर रहेगी और इसकी यहाँ से हाइट इसकी 7 मीटर रहेगी। और यहाँ पर जो नेट लगा रहेगा, या तो ये सिंथेटिक फाइबर के इसमें धागे लगा रहेगा या स्टील वायर का ये नेट होता है। और नेट के मैश का साइज़ कितना रहेगा, यानी इसके जो खाने होते हैं नेट के वो कितने साइज़ के रहेंगे। अगर वो धागों का बना है तो ये 45 एम एम रहेगा, और अगर ये स्टील वायर का बना है तो 50 एम एम इसका मैश साइज़ रहेगा।
फिर उसके बाद इसका जो हैमर होता है, हैमर में देखिए एक तो मेटल हेड रहता है, ये वाला जो भाग है इसको बोलते हैं मेटल हेड, और ये हैंडल इसका, ठीक है, और इसमें एक बायर। इस तरह से देखिए ये हैंडल और ये मेटल हेड इस बायर से जुड़ा रहता है। और इसकी measurement भी मेंस और वीमेंस के लिए अलग से रहती है। इसका जो वेट रहता है मेंस के लिए 7.26 केजी और वीमेंस के लिए 4 केजी इसका वेट रहता है hammer throw का। और इसका डायमीटर कितना रहता है 110 से 130 एम एम, वीमेंस के लिए 95 से 110 एम एम। और इसकी जो लेंथ रहती है hammer throw की, कहाँ से, यहाँ हैंडल के अंदर से, यहाँ से लेकर इसकी लेंथ रहती है 1175 से लेकर 1215 एम एम और वीमेंस के लिए 1160 से लेकर 1195 एम एम के बीच में इसकी लेंथ रहती है पूरी। फिर आगे हम इसकी techniques के बारे में पढ़ते हैं। Hammer throw कैसे खेला जाता है, इसकी स्किल तकनीक किस तरह की होती है। इसमें देखिए छह फेज होते हैं। पहला देखिए ग्रिप। ग्रिप कैसे किया जाता है इस इमेज में आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह से दोनों ही हाथ से इस तरह से ग्रिप किया जाता है। इसको हम ज़्यादा डीप नहीं पढ़ रहे हैं techniques को यहाँ पर, बस थोड़ा सा देख लीजिए कौन कौन से फेस होते हैं। दूसरा है इसमें स्टांस। स्टांस में देखिए खिलाड़ी कैसे खड़ा होता है, इसकी स्टार्ट में कैसी पोजीशन रहती है, कैसे वो सर्कल के अंदर शुरू में खड़ा होता है। खिलाड़ी सर्कल के अपोजिट डायरेक्शन में खड़ा रहेगा, हैमर को इस तरह से पकड़कर, उसके नीज थोड़े से बेंड रहेंगे। फिर उसके बाद खिलाड़ी हैमर को स्विंग करेगा। अब शुरू में क्या होता है, हैमर को मोमेंटम एक गति देने के लिए हैमर को स्विंग किया जाता है, ठीक है, इस तरह से आप देख सकते हैं। और शुरू में एक दो स्विंग करने के बाद फिर टर्न कर लेगा खिलाड़ी, पाइवोट या टर्न। इसमें देखिए आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं कुछ इस तरह से खिलाड़ी टर्न करेंगे, हील्स और टो पे खिलाड़ी घूमेंगे, फिर लास्ट में रिलीज और रिकवरी। अब टर्न करने के बाद क्या करेगा खिलाड़ी, पूरी गति से उसको फेंक देगा, रिलीज कर देगा हैमर को, यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि। और रिकवरी में क्या होगा कि खिलाड़ी फिर वापस मुड़कर इंडिकेटर लाइन से बाहर की तरफ को सर्कल से निकल जाएगा। तो इस तरह से बेसिकली ये छह फेज होते हैं। ग्रिप होती है, स्टांस होता है, फिर स्विंग होता है, फिर टर्न होता है, फिर रिलीज एंड रिकवरी। फिर हम इसके कुछ बेसिक रूल कर लेते हैं। रूल के अंदर देखिए जैसा हमने पीछे डिस्कस थ्रो के अंदर रूल पढ़े थे, इसमें भी रूल काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होते हैं, डिस्कस थ्रो की तरह ही होते हैं। यहाँ पर भी खिलाड़ी सर, सर्कल लाइन को टच नहीं कर सकता है थ्रो के दौरान। खिलाड़ी को इंडिकेटर लाइन के पीछे से ही एंटर करना है और यहाँ से ही उसे बाहर की ओर भी निकलना है अपना थ्रो फेंकने के बाद। Hammer throw फेंकने के बाद सेक्टर के अंदर ही लैंड होना चाहिए। अगर वो बाहर लैंड होता है तब वो फॉल माना जाएगा। और measurement के रूल भी इसमें वैसे रहते हैं जैसे डिस्कस के अंदर हमने पढ़े थे, measurement इसमें वैसे ही ली जाती हैं। और खिलाड़ी तब तक सर्कल को छोड़कर नहीं जा सकता जब तक यहाँ पर हैमर जो है ग्राउंड पर नहीं पड़ जाता, लैंड नहीं कर जाता है, तब तक वो यहाँ पर सर्कल को छोड़कर नहीं जा सकता है। फिर उसके बाद यहाँ पर लैंड होने के बाद वो इंडिकेटर लाइन के पीछे से निकल जाएगा। बाकी देखिए hammer throw के अंदर क्या होता है, जो शुरुआत के स्विंग रहेंगे, हमने कहा ना कि पहले शुरुआत में क्या होता है, स्विंग होता है कि मोमेंटम देने के लिए स्विंग किया जाता है। जो शुरुआत में जब स्विंग करते हैं तब खिलाड़ी अपने हैमर को यहाँ ग्राउंड पर और ग्राउंड से बाहर भी कहीं पर भी रख सकता है, टच कर सकता है ग्राउंड पे, उसमें कोई भी फॉल नहीं माना जाएगा। और अगर hammer throw के दौरान टूट जाता है, ब्रेक हो जाता है, तब इसमें फॉल नहीं माना जाएगा, इसमें एथलीट की कोई भी गलती नहीं मानी जाएगी। और hammer throw के अंदर ग्लव्स पहनना अलाउड होते हैं, वो ग्लव्स पहन सकते हैं। जैसा हमने बाकी की थ्रोइंग इवेंट के अंदर पढ़ा, उनके अंदर ग्लव्स पहनना अलाउड नहीं होता है, लेकिन इसमें ग्लव्स पहनना अलाउड होता है ताकि हाथ को सेफ रखा जा सके, उस हाथ की सेफ्टी के लिए ये ग्लव्स पहने जाते हैं। और बाकी के रूल इसमें सेम ही रहते हैं। जैसे देखिए कि इनको ट्रायल कितने दिए जाते हैं सभी थ्रोइंग इवेंट के अंदर, हालांकि सभी फील्ड इवेंट के अंदर यही रहता है पोल वॉल्ट और हाई जंप को छोड़कर कि अगर आठ से ज़्यादा खिलाड़ी होते हैं तो यहाँ तीन तीन ट्रायल दिए जाते हैं हर एक खिलाड़ी को, और लास्ट में जो आठ बेस्ट खिलाड़ी निकलते हैं बाद में तो उनको तीन तीन और एडिशनल ट्रायल दिए जाते हैं। और अगर खिलाड़ी आठ या आठ से कम होते हैं तो छः छः ट्रायल दिए जाते हैं हर एक खिलाड़ी को। और जो प्रैक्टिस ट्रायल है, सभी थ्रोइंग इवेंट के अंदर प्रैक्टिस ट्रायल दिए जाएंगे खिलाड़ियों को, लेकिन वो किसी ऑफिशियल की सुपरविजन के अंदर ही दिए जाते हैं। और टाइमिंग भी देखिए इसकी, इसमें भी एक मिनट का टाइम दिया जाता है अपने ट्रायल को पूरा करने के लिए। सभी फील्ड इवेंट के अंदर हम अभी तक देखते आए हैं कि एक मिनट का टाइम दिया जाता है सभी खिलाड़ियों को। फिर है इसके ऑफिशियल। ऑफिशियल के अंदर एक चीफ जज रहेगा, दो measurement जज रहते हैं, एक स्कोरर रहेगा और एक टाइम जज और एक अनाउंसर रहेगा। और इस तरह से ये officials इसमें रहते हैं। जैसा कि मैं बार-बार हर वीडियो में बोलती आई हूँ थ्रोइंग इवेंट के अंदर कि जो बड़े कंपटीशन होते हैं उसमें कम से कम दस या ग्यारह जजेस रहते हैं। तो ये था वीडियो का एंड। अगली वीडियो में हम जेवलिन थ्रो के बारे में पढ़ेंगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप तक आने वाली सारी नई वीडियो की अपडेट पहुंचती रहे। और अगर कोई भी डाउट और क्वेरीज आपकी होती हैं तो आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ सकते हैं, इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।